हेलो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। और वो साल दूसरा था, ये साल दूसरा है, मतलब पिछले सालों की यादें कुछ ताज़ा हो गई हैं। एक साल पूरा हो गया है मास्टर विजय the master को हमने थिएटर्स में जाके 2 साल के लंबे अंतराल के बाद, एक साल के लंबे अंतराल के बाद हमने थिएटर्स में जाके मास्टर देखी थी और किस तरह का वो रिस्पॉन्स था, मतलब बहुत यादगार मूवी है वो मेरी, और वो जाके देखी थी। और पिछले साल की शुरुआत आप बोल सकते हैं कितने अच्छे अंदाज में हुई थी। उसी टाइम की बात है जब इंडिया ने गावा में भी ऐतिहासिक जीत दर्ज की थी। हालांकि थोड़ा बहुत तो सेम लगा कल जो ऋषभ पंत ने पारी खेली है, उन्होंने उसी अंदाज में मतलब एक विनिंग पोजीशन में आप बोल सकते हैं इंडिया को लाके खड़ा कर दिया। लेकिन सिनेमा के हिसाब से देखा जाए तो सारा कुछ सुनसान पड़ा हुआ है। और पिछले साल इतनी अच्छी शुरुआत हुई थी कि चलो लग रहा था कि इस साल चलो कुछ ना कुछ तो पॉजिटिव होगा, लेकिन इस साल तो शुरुआत होते ही नेगेटिव हो गया। 1 तारीख को हमने अनाउंसमेंट देखा कि RRR postpone हो गई है और आज है 14 जनवरी और आज अगर सब कुछ सही रहता तो अभी हम जो है वो RRR की बातें कर रहे होते और Radheshyam का मतलब बस बन गया होता, Radheshyam हम देखने जाते। तो बस वही मेरे अंदर से कुछ ऐसी फीलिंग निकल के आ रही थी, मतलब बहुत गंदा लग रहा है इस महीने तो कुछ होना ही नहीं है। और जिस तरह की शुरुआत हुई है बहुत ही आप बोल सकते हैं कि गंदी फीलिंग्स ही आ रही है इस पूरे महीने ही अगर देखा जाए। और RRR मतलब RRR की बात ही क्या करते हैं, RRR तो खैर पोस्टपोन हो ही चुकी है। 7 जनवरी को आना थी वो और 14 जनवरी को आना थी Radheshyam. और Radheshyam के बारे में मतलब इसका जब मैं वो गाना सुनता हूँ ना, आशिकी आ गई, पता नहीं मुझे ये गाना हील कर देता है, पूरा पूरा ही हील कर देता है। दिन में ऐसा एक बार तो मौका आते ही आता है कि मैं इस गाने को पूरा सुनता हूँ, इसका वीडियो देखता हूँ और इतना मतलब प्यारा ये गाना है। और इसी गाने की वजह से मुझे ये मूवी देखने जाना थी और आज शायद से देखने चले जाते, सारा कुछ ठीक होता, लेकिन शायद से अभी इसके लिए और इंतज़ार करना पड़ेगा हमें। ये अभी भी हमारी किस्मत में नहीं थी कि मूवी ये देखने जाएं। हालांकि इसका ट्रेलर लोगों को उतना पसंद नहीं आया है और ऑनेस्टली मुझे भी उतना ठीक ठाक लगा था, मुझे ट्रेलर उतना अच्छा नहीं लगा था। लेकिन रिमेंबर ये Prabhas की मूवी है, डार्लिंग Prabhas की मूवी है। मुझे साहो का दौर याद आ जाता है और एक किस्सा भी मुझे याद आता है जो मैं आपको आगे सुनाने वाला हूँ। साहो का भी लोगों को उतना पसंद नहीं आया था। साहो का लोगों ने बोला था कि मतलब बहुत ओवर दिखा दिया है, हिंदुस्तान की ऑडियंस इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाएगी, हॉलीवुड से कंपेयर करने की कोशिश की गई। लेकिन साहो जिस तरह से साहो ने फाड़ा था, और मेरे हिसाब से तो आज भी मेरी लिस्ट में मास्टरपीस मूवी की लिस्ट में साहो आती है। और एक किस्सा ये था कि साहो उस टाइम पर रिलीज़ हुई थी, हम कॉलेज में पढ़ा करते थे और कॉलेज में मतलब एक टॉपिक दे दिया जाता था कि आपने पिछली मूवी कौन सी देखी, उस पर आपको एक डिबेट टाइप में करना पड़ती थी, एक स्टेटमेंट, मतलब आप स्टेज पे जाके वो, और हम लोग हुआ करते थे बैक बेंचर्स। तो एक लड़की थी वो बता रही थी कि Saaho is a very boring movie, इस तरह का साहो के बारे में नेगेटिव बोल रही थी। तो पीछे से जो हम लोग बैक बेंचर्स थे उन सब ने बोला था कि साहो को समझने के लिए एक्स्ट्रा दिमाग चाहिए जो कि तुम लोगों में नहीं होता है। तो वहीं से समझ में आ जाता है कि साहो किस तरह की, किस लेवल की मूवी थी। और ऐसा ही कुछ सीन Radheshyam के साथ भी होने वाला था। मेरे पता नहीं अंदर से क्यों फीलिंग आ रही है। ट्रेलर आपको कितना भी डिसअपॉइंट क्यों ना कर रहा हो, लेकिन इस मूवी में एक ना एक पॉइंट ऐसा होगा जो आपको अपने तरफ बांध लेगा। ये बहुत धांसू मूवी होने वाली है Prabhas राज के करियर की। और Prabhas राज तो खैर पैन इंडिया सुपरस्टार बन ही गए हैं, वो ऐसी स्क्रिप्ट तो कभी चूज़ नहीं करेंगे जिसमें कुछ हो ना। मतलब जब हमने साहो भी देखा था और साहो जब मैं देख के निकला था तो मैंने बोला था वाह क्या मूवी है, बट टिपिकल एक Prabhas राज वाली मूवी है। और इसमें भी Radheshyam में भी देखा जाए तो कुछ ना कुछ ऐसा पॉइंट होगा, कुछ ना कुछ। हमने जब इसके ट्रेलर का रिएक्शन किया था, टीजर का रिएक्शन किया था, हमने जितनी बार इसकी बात की, हमने कहा है कि इस मूवी में आपको कुछ ना कुछ ऐसा सरप्राइज देखने को मिलेगा जो आपको एक बार फिर से कहने पर मजबूर कर देगा, ओ my God, मतलब Prabhas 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 ही Prabhas है। तो बस वही था कि अगर आज सबको ठीक होता तो आज हम ये मूवी देख रहे होते और यहाँ ये बातें करने की जगह आज हम Radheshyam का रिव्यू कर रहे होते। तो खैर क्या ही किया जाए, अनहोनी को होनी को कौन टाल सकता है, माफ़ कीजिए। और देखेंगे अब जब भी आती है ये मूवी, कब आती है कब नहीं आती है, कब इसकी रिलीज डेट आती है, तो जब भी आएगी उस पर अलग से बात करेंगे। और फिलहाल तो मेरे अंदर यही था कि मैं गाना अभी सुबह उठ के ही मैंने ये गाना सुना, आशिकी आ गई, तो मैंने सोचा इसके बारे में आज क्यों ना बात की जाए। 14 जनवरी थी आज, अगर सबको सही होता तो मूवी देख रहे होते। बाकी आपकी क्या राय है, आपकी क्या फीलिंग है, हमें सारी अपनी कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही ताज़ा अपडेट्स के लिए चैनल के साथ बने रहिएगा। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द और किसी नई वीडियो में और कोई नई ताज़ा अपडेट लेकर। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।